Hello viewers, बारम वेलकम इन दिस यूटूब चैनल Let fx equal to x square minus 1 and gofx equal to x minus undrude x plus 1 Which one of the following is a possible value of gx So student यहाँ पर क्या कह राए कि हमें दिया हुआ है gofx इसकी value है x undrude x plus 1 यहाँ पर हम इसको gfx रखेंगे तो यह x undrude x plus 1 और gfx हमारे पास दिया हुआ है x square minus 1 x square minus 1 रखने पर भी यह value आ रही है undrude x plus 1 यानि इसका मतलब यह है कि gx square minus 1 वरावर यह है तो अब हमें check करना है कि कौन सी value में यहीं सभी fx दिये हुए है fx में कौन सा value में x square minus 1 रखने पर यह value आएगी सबसे पहले हम first को check करते हैं कि हमारे पास मान लेजिए gx परावर है undrude x plus 1 minus 4 short x plus 1 तो put करें इस value को क्या यह आएगा सोज रखें x square minus 1 रखा हमने तो यहाँ पर x square minus 1 plus 1 4 times undrude x square minus 1 plus 1 यह 1 से 1 कट जाएगा यह 1 से 1 कट जाएगा और यह मेरे पास आजाएगा x square का root x और यह आजाएगा x square का 4 power यह एगस square by 1 upon 4 तो x minus यह बचेगा undrude x जोकि नहीं आ रहा है इसमें 1 नहीं आ रहा है तो यह हमारी पास possible नहीं है अब हम देखेंगे क्या g x इसमें possible है g x plus 1 4 short x plus 1 plus 1 तो इससे यह आ जाएगा जब हम x की value x square minus 1 रखेंगे तो देखते हैं x square minus 1 plus 1 और यह 4 short x square minus 1 plus 1 plus 1 तो यहाँ पर ये दिखें ये x square का root x आ रहा है यहाँ पर ये undrude x आ जाएगा और ये बन आ जाएगा तो ये वाला हमें satisfy कर रहा है तो इसका answer ये सही है इसके बाद इसको देखेंगे तो ये भी काम नहीं करेगा और इसको देखेंगे तो ये भी काम नहीं करेगा क्योंकि इसमें 1x टारा है तो इस तरह से इसका b answer सही है तो gx हमारे पास होगा android x plus 1 minus 4 should x plus 1 plus 1 so this is the correct answer I hope you got it please like the video subscribe the channel thanks for watching